बच्चो आज हम लोग आज class 2 के computer collection 4 पढ़ेंगे जिसका नाम है starting and closing a computer computer को हम लोग कैसे start करते हैं और कैसे close करते हैं उसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे और देखेंगे यहाँ पर लिखा हुआ है in this chapter we will learn how to start a computer और फिर दूसरा हम लोग देखेंगे हाव तू टर्न ओफ एक्षान डन इन जो भी हम लोगो करना होता है दसेम अप्लाइज तु दप्रोसेस अफ इस्टार्टिंग अब भी प्रोसेस होता है कंप्यूटर में अगर ऐसे डारेक्ट बंद हो जाता है कंप्यूटर तो क्या होता है उसमें डाटा का डामेज होने का खत्रा रहता है यहां पर देखे लिखा हुआ है जब कंप्यूटर स्टार्ट होता है तो आप लोग उसमें देखें के करसर होता है यह क्या करता है यह दिखाता है कि कंप्यूटर क्या हो गया है अपना कारे करने के लिए रेडी हो गया है ठीक है, how to start a computer, यहाँ पर हम देखते हैं, how to start a computer, computer start करने करें कुछ steps हम लोग को follow करना पड़ता है, उसको हम लोग देखेंगे, यहाँ पर लिखा हुआ है, to start a computer, follow these steps, हम लोग जब इस computer start करते हैं, तो क्या करना है, इन steps को follow करना होगा, ठीक है, तो देखते हैं, क्या step है, step 1 पहले तो यह जो आपके घर में switch रहता है, उसको हम लोग on करेंगे, switch on the main power supply of button, क्या करते हैं, जो भी board होता है, उसका हम लोग क्या करेंगे, switch को on करेंगे, then step 2, switch on the UPS button, UPS button यहाँ पर देखे, switch on किया गुए है, तीर के द्वारा, वहाँ पर button को हम लोग press करेंगे, दबाएं अगर उसमें से current आता है, तो current goes off, UPS make the computer work, अगर कभी-कभी क्या होता है, कि बिजली नहीं चला जाता है, अगर बिली off हो जाता है, तो भी क्या करता है, UPS ऐसा है, एक machine है, कि उसके माध्यम से computer कुछ दिर क्या करता है, अपना कारे कर सकता है, ठीक है, फिर आगे देखे, step 3 क्या है, switch on the power supply button of the CPU, फिर क्या करता है, power supply का जो button होता है, इसका CPU का ये CPU है, तो हम उसका switch on करेंगे, then switch on the monitor button and wait for some time, फिर क्या करेंगे, monitor का ये जो button है, यहाँ पर देखिए, on करेंगे और कुछ देर तक wait करेंगे, फिर computer क्या हो जाएगा, start हो जाएगा, ठीक है, आगे कि, यहाँ पर लिख रहा है, we will find a welcome screen of windows, तो क्या करेंगा, आपके computer में लिखने, देने लएगा, कि welcome, welcome लिखने लएगा, screen पर window पर, तो letter on, तो क्या हो जाएगा, on हो जाएगा, we will find another screen known as desktop, ठीक है, फिर आप लोग desktop को देखेंगे, अब how to turn off a computer, अब कैसे हम लोग computer को off करते हैं, उसको देखेंगे, to turn off a computer, we cannot just switch off, switch it off directly, जब computer को turn off करना होगा, या बंद करना होगा, तो आपके उसको क्या direct switch off नहीं कर सकते, ठीक है, it has to be shut down properly, उसको क्या करेंगे, हम shut down properly करेंगे, shut down यानि की computer को बंद कर देंगे, to shut down the computer, follow these steps, computer को shut down करने के लिए, हम लोग क्या करें देखे, step one क्या है, close all running program, जो भी आप computer में program खोले हुए है, उसको क्या करेंगे, पहले close कर देंगे, देखे, दूसरा step क्या है, click on the start button, फिर क्या करेंगे, start button पे click करेंगे, ओके, फिर देखिए, फिर तीसरा step है, select the turn off, फिर वहाँ पे आएगा turn off computer option, from the start menu, start menu में एक आएग turn off computer, फिर उस पे क्या करेंगे, हम click कर देंगे, ठीक है, the turn off computer window dialogue box appear, फिर आपको दिखाई देने लाएगा, now click on the turn off button, फिर turn off button पे हम लोग click कर देंगे, फिर उसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ है, wait for some time till the computer turn off automatically, और कुछ समय के लिए आप लोग wait करेंगे, और फिर क्या automatically, क्या हो जाएगा, turn off हो जाएगा, ठीक है, यहाँ पे देखे बीच में एक points, इसको हम को जानना है, when you select to shut down, the computer will check all its part and its drive, ठीक है, तो क्या है कि जब भी computer हम लोग बंद करेंगे, तो इन सारी चीजों को, चीजों को ignore नहीं करेंगे, इनको, इन सब चीज को हम लोग देख करेंगे, नहीं तो ऐसे अगर आप computer को directly बंद करते हैं, तो क्या हो जाए, computer damage हो सकता है, इसलिए हमेशा आप लोग remember याद रखेंगे, कि computer को properly start करेंगे, और properly ही, properly उसको हम लोग close भी करेंगे, ठीक है, shut down करेंगे, ओके, thank you,